हार्ड हिटिंग वीडॉप्स हो सकते हैं दरसल स्यासी गले आरों में ये क्यास चलिए लगा जा रहे हैं क्योंकि राइबर लीके मुंसी गंजेश्थित संजे गांदी अस्पताल का उत्तर प्रदेश सरकार ने लाइसेंस रद कर दिया इस अस्पताल का सुभारम उनकी दादी और पूर प्रधान मंतरी इं पहले भी स्यासी गले आरों में कई बार ये बात उठती रही है क्या बरुन गांदी आने वाले चुनाम में कांग्रेस के साथ कंधे से कंधा मिलाकर स्यासी मैदान में अपनी राजनीती करते रिखेंगे क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से इलाके की जनता को हो रही परेसान ने पहुंची एक महिला की सरद्री के दोरान एनस्टिया की ओवर डिर दिये जाने की सिकाइश सामने आई उसके बाद वह महिला बेहुस हो गई और कौमा में चली गई लखनव के मेदानता अस्पताल आगे के इलाज के लिए बहे जा गया जहां उसकी मौत हो गई थी इस साथन की और से संजय गांदी अस्पताल का लाइसंस निलंबत करते हुए नोटिस जारी कर ओपी डी और अमर्जेंसी से बाप बंद करने का रिडिस दिया गया था इसी घटना के बाद पीली भीट के बाद पासांसर बरुन गांदी ने उत्तर पतेश के डिप्टी सीएम ब रहन जाच के ना होने की भी बात कहते हुए तमाम सबाल खड़े कर दिये अपनी चिट्ठी के पूरे मजमून पर राजनी तिक जानकार तमाम तरह के कयास लगा रहे हैं रैबरली के इस्थानी वरिश्टनेता आतार हुसन कहते हैं कि जिस तरीके जे बरुन गांदी ने इस सफ्टाल के लाईसेंस रद होने पर इस्थानी और आसपास के जिलों के लोगों को होने वाली समस्यां को परमकता से उठाया है उससे इस पस्ट होता है को वह यहां की जंता के लिए कितने सजगें अतार कहते हैं कि यह बात बिलकुश सचे कि संजेगांदी जिस तान से आस जनता के लिए आवाज उठाना सियासत में कई तरह की चर्चाओं को जन्म तो देता ही है अतर कहते हैं कि वो लंबे समय से मांग करते आए हैं कि बरुन गांधी को कांग्रिस के साथ मिलकर सियासी मैदान में उतरना चाहिए अब तो बरुन गांधी ने इस्थानी लोगों की आवाज को उठाना भी शुरू कर दिया है राजनी तक जानकारों का कहना है कि जिस तरीके से बरुन गांधी भासपार उनकी नीतियों को लगाता निशाने पर लेते आ रहे हैं उससे अंदाजा लगा जा रहा है कि आने वाले लोग सबाके चुनाम में उनका सियासी ठिकान ने और बरुन गांधी ने इस तरीके का कोई साफ साफ संदेश नहीं दिया है लेकिन कभी समाजबादी पार्टी तो कभी कांग्रेस में उनके आने की अठकले लगती रही हैं दोस्तों स्यासी जानकारों का कहना है कि अब अगर मुंसी गंज के संजे गांधी स्पताल के ल बादी अंद्रगांधी का जिकर किया है बलकि स्थानिय लोगों के को होने वाली परेशानि का वी जिक्र इस स्ब्सक्राइब करें वी डियो को लाइक करें ज्यादा यदा शेयर करें आप लोगों का बहुत भुत धन्नवाद थैंक क्यू वेली मुच